हमारे कट्टर देशभक्त ईमानदार नेता अरविंद केजरीवाल जी ने अपने घर को, छोटे से घर को RENOVATE करने का खर्चा किया तकरीबन 43 crore, और वो भी उस समय जिस समय कोरोना काल चल रहा था। आज से 100 साल पहले हमारी खून चूसने वाली ब्रिटानिया हकूमत ने हमें 81 लाख रुपए में संसद भवन और एक करोड़ 40 लाख रुपए में राष्ट्रपति भवन बना करके दिया था। मोटा मोटी 2.21 crore रुपीस में दोनों चीजें बन गई थी। इसका मतलब 45 crore जो हमारे कट्टर ईमानदार नेता ने खर्च किए एक घर को RENOVATE करने में, उतने में वो हमें 20 राष्ट्रपति भवन और 20 संसद भवन बना करके दे सकते थे। अब ये देखना है खून चूसने वाला राजा ठीक है या हमारा कट्टर ईमानदार राजा ठीक है।